आधि हलो बच्चों आज हम लोग बात करते हैं कार्बक्सिलीक एसिद की तो कार्बक्सिलीक एसिड में जन्रल्फर्मुला क्या बच्चों रस्यूएच तो सबसे पहला मेंबर है फार्मीक एसिट उसके बाद क्या होगा इसको क्या बोलता है एसेटिक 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 तीन कार्बन होगा यह सब कॉमन नहीं है तो इसको क्या हो लेंगे प्रोपेनोईक या प्रोपियोनिक एसिट आई पीसे नेम प्रोपेनोईक एसिट होगा ठीक ना डाई कार्बोक्स लिक एसिट होता है ओम्स गाहन यह क्या होते हैं डाई कार्बोक्स लिक एसे को ओफॉर ऑव्जैलिक एम फॉर मैलोनिक एस फॉर सक्सीनिक जी फॉर ग्लूटारिक ठीक है एंड एफ और एडिपिक तो ऑव्जैलिक में दो सीवेच हैं इसमें तीन कार्बन यह मैलोनिक हुझ जाएगा शक्सीनिक में चार कार्बन या इसको ब्यूटेंड आई ओई कैसी कहेंगा इसको ब्यूटेंड ग्लूटारिक में पांच कार्बन हाजाएगा और एडिपिक में शिक्स कार्बन हाजाएगा ठीक है तो इस तरह से यह है कॉमन निम भी बच्चुका है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि उसके बाद जैसे कि यह है कि इसको क्या बलेंगे कि बेंजोई के सिट इसको जो है थैली के सिट ठीक है कि इसको बोलते हैं आई सो थैली के सिट और इसको बोलते हैं तर्थैली के सिर्ट कि यह जो है इसको क्या होता है मैली के सिट और इसका जो ट्रांस फॉर्म है इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं फ्यूमरी के सिट ठीक है अब आते हैं अच्छो प्रिपरेशन ओप कारबॉक्स लिग ऐसे हो है तो तो कार्बोक्स लिगे शेकर लग क्या है और शिराइज ही तो करना है है यह पहला फ्रॉम प्राम्री अल्कोहल्स एंड अल्ड यह जो प्रैमरी अल्कोहल्स एंड अल्ड हाइड तो एल्कोहल्स जो होता है और शिट्टू ओएच इसको करना लोग अल्कलाइन क्यामनो फूर के साथ इसके बाद है डॉल्सिस करने तो क्या वेन जाएगा आर्चियोओ इस टाइब से हैं सी एच टू वेच इसको अगरान लोग सी रोट्री तो क्या होते हैं जोन से रीजिंग तो यह क्या हो जाएगा ठीक ना सी ओवेच बन जाएगा प्रॉम अलकाइल बेंजीन है ना तो इसको अगर हम रोग क्यामनो फूर के वेच के साथ कितने ही लंबी चेन हों यहां पर आप को तो फाइनली यहां पर क्या बनता है तो बेंजोइक एस ठीक है उसके बाद हमने बताया था जो भी जैसे अगर बचो एलकीन है ना सी एच टू इसको अगर हम लोग एसेडिक है कि में नो फूर के साथ कर दें ठीक है आर सी ओह फ्लस यहां पर क्या होगा कि बताया था ना की डबल बॉंड भी होताया डबल बाद वो में और एच की जगां वह जाएगा प्लस यहां पर यह डबल बॉंड हो आएगा और प्लस तरह से महां भी होगा ठीक नहीं ट्रिपल बॉंड भी है तो ठीक है यहां भी क्या होगा और सी ओ वेच प्लस यहां भी क्या है एक ठीक है यह बन जाए है उसके बाद बच्छो अल्ली हाइड होता है तो इसको हम लोग टॉलेंस रीजिन के साथ करा है यह फिर फैलिंग रीजिन होता है यहां भी क्या बन जाता है आर सी ओ आफ्टर इस एडिफिकेशन उसके बाद बच्छो में बताया था कि हाइड्रोल्सिस अगर आप करते हैं ठीक नहीं तो हाइड्रोल्सिस ओफ अल एसिट डेरिवेक्टिव्स तो जैसे यह है आर सी ट्रिपल बॉंड एन हो आर सी ओ एन इस टू हो जाया है ठीक है आर सी ओ ओ ओ और हो जाया है आर सी ओ ठीक है तो इन सब की अगर हम लोग क्यों है एस प्लास वाटर अलकलाइन एसरी कोई सभी ले सकते है ठीक है सब में क्या मिल जाता है इसी मिल जाता है ठीक है अगला है फ्रॉम गर्गनार्ड रीजिन तो आर एमजी एक्स होता है इसको हम लोग सी ओ टू पे रेक्शन करा दें ठीक है उसके बार कि एस सेटिफिकेशन कर दें तो यह बन जाए है ठीक है जैसे मालोग पी एच ब्यार है प्राला लेलिया एमजी दूसरा लेलिया स्योटू तीसरा लेलिया एच प्लस्त क्या बन जाए है बेंजोई एसीड बन जाए है ठीक हो चाहिए जासे कॉस्टिन दिया है राइट किमिकल रेक्शन टो अशक्त कॉ हम信师 स्टी ओहु मिए ए साथ आएपको पूले टंऑंन क्यास जास कॉस्टप्र रेक्यार मिए सब पहला है ब्यूटेन वन और टू तू यहां पही नहीं राएगा ब्यूटेन होई कैसे क्या करेंगे अब यह बताया था इसको हम लोग क्यामनो 4 से भी करा सकता है यह सिया रोत्री और जोन्स रिजेंट से भी लेख सकता है ठीक है दूसरा है पेंजाइल एलकॉहल्टो फिनाइल इथेनोइक एसेट यह बनाना तो इसको हम तो क्या करने पहले पीसेल 5 से कर लिए कारवन बढ़ाना है तो यहां पर केशियन वागला करना पोड़ेंगे अब इसको हमनों केशियन से गरा दिया तो अब देको यह कारवन बढ़ा गया है और अभी अभी हमने पढ़ा है इसके क्या कर देंगे हाइड डॉल्स से उसके बाद है 3-nitro borum benzen 3-nitro borum benzen से बनाना है 3-nitro benzoic acid तो यह बनाना क्या लो गई wounded लो पहला क्या ह। एम जी बियार यहां पर माइनेस और इसको क्या कर लो सी ओ टू पर रिट करा लो यहां जाएगा ठीक है फोर मेथाइल एसिटो फिनोन एसिटो फिनोन यह है फोर मेथाइल ठीक है 12 बेंजीन 1,4 डै नरें केलो इसको क्या कर लो किया मेंद व सी ओ रियायल कीजातर है किया नरें लिबु क्वाल क्या नें नेन थिख्र रिद फोर से कर ड़ार एक बार, pillasyn將 into 2-hexane-Cyclohexane 2-hexane-1,6-dioic acid simply कमनोफोल ले लोगे कम्यारा butanol 2-butanic acid butanol 2-butanic acid यहां भी क्या रहें? tolerance region ले ले लोगे या कमनो 4 भी ले सकते हैं या के टू सीयार 2-7 या फैलिंग ले सकते हैं कोई सा भी ले सकते हैं तो यह सब basic-basic reactions है यह आपको पता हना चाहेगा next is physical properties तो इसे में जो यह डाइमर बनाता है वेपर स्टेट में है या बेंजीन में तो इसमें जोता है कार्बोक्सिलिक एसिड फोर्ब डाइमर इन वेपर स्टेट और इन बेंजीन या नॉन पोलर जो स्टेट तो यह इस तरह से इंट्रामॉल्ग हर्जन बनाता है इनका जो मिल्टिंग पॉइंट बॉलिंग पॉइंट होता है वेरी हाई होता है यह वेंजीन में या वेपर में है इंट्रामॉल्ग हाईड्रोजन ठीक है तो पानी में बहुत ज्यादा सॉल्बल है हाईली वाटर मॉलर मांस बढ़ाते जाओ तो सॉल्बलिटी घटता जाएगा ठीक है अगर मॉलर मांस बढ़ाएंगे तो सॉल्बलिटी जो होगा घटता जाएगा अब आते मच्चों केमिकल प्रॉपर्टीज को तो ये एसेटिक होते हैं तो ये एसेटिक होते हैं स्योटू देगा सॉल्ट बना लेगा यहाँ अब हैड्रोजे निकल दाएगा तो देश शो एसेडिक नेचर और एसेडिक नेचर जो होगा इनका बढ़ेगा तो ये एसेडिक नेचर जो होता है वह बढ़ता है ठीक है वित माइनस आइब माइनस आइब माइनस एच यहाँ जैसा हम लोग अल्रेड़ी पढ़ चुके हैं जी उसी में बेंजोईक एसीड के और्थोपेज आ एलक्टॉन विड्राइंग ग्रूप यह एलक्टॉन डो निप्टिंग उसकी एसेडिक स्टेंद क्या होती है हमेशा बढ़ जाती है इसको हम लोग क्या होता है और थो इफेक्ट इसा पढ़ा चुके हैं ठीक है नेक्स्ट है एसीड मॉलिक्यूल अन हीटिंग फॉर एन हाइड्राइड तो अगर बच्चु जैसे छोटा मेंबर होता है ठीक ना तो इसमें दो मॉलिक्यूल को आप हीट करने से एन हाइड्राइड बनता है जैसे P2O5 या P4O10 ठीक है तो यह एन हाइड्राइड बन जाता है लॉस और वार्ट है ठीक है और अगर बढ़ा होगा जैसे मानलो एडिपीक एसीड है ठीक है तो एक ही मॉलिक्यूल में दो है ना जिसे जो डाई कारोबक्स लिए तो इसको अगर खाली हीट कर लेंगे तो यह साइक्लिक बन जाया ठीक ना वन तो थ्री पॉर फाइब सिक्सेवन तो यह सेवन मेंबर का प्लस है ठीक है तो अगर डाई कारोबक्स लिए इस परकार से है ठीक है जैसे अगर सक्सीनिक एसीड है इसको हीट कर लेंगे तो वन टू थ्री पॉर और पाइब तो इस परकार से कि यह नहीं है ठीक है नेक्स्ट हम लोग पढ़ चुके हैं एस्टरिफिक्येशन तो इसमें क्या होता है आर सी ओ वेच होता है प्लस वेच आर डैस होता है एस प्लस की प्रजेंस में एस्टर का फॉर्मेशन होता है तो इसमें एसीड का वेच जाता है और इसका एच जाता है मेकेनिजम सिंपल होता है इसमें क्या होता है आर सी वेच प्रोटोनेट कर लेंगे अब इस पर जो आर वेच है वो टैक करेगा ऐसे होगा तरिये जाएगा आर सी वेच ठीक है और यहां पर ओफ फ्लस ठीक हाएँ और यहां पर आर तर यहां से यहां पर आर सी वेच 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 वेचवच टू प्लस ठीक है तो इसको हम लोग अच्छे एस्टरिफिकेशन कहते हैं अब यह जो एस्टरिफिकेशन है वो एसीड हिलाइट के साथ यह हो सकते हैं एसीड हिलाइट के साथ इस्टरिफिकेशन बेटर होगा क्योंकि यहां पर निकलेफाइल अटैक ज्यादा आसानी से कर सकता है ठीक है यहां भी एक बार आएगा और यहां से फिर जो सियल होगा वो भाग जाएगा ठीक है अगला है रियक्षिन विद्ट पीचिल 5 पीचिल 3 एंड एससे हैं यह पीचिल 5 ले लो चाहें पीचिल 3 ले लो चाहें सब के केस में क्या बन जाएगा एसे रहलाइट बन जाएगा प्लस इस टाइप से बनता जाएगा हरके से ठीक है तो पीचिल 5 है तो पीचिल 3 प्लस पीचिल थी प्लस यह थीचिल 3 प्लस ईस ते बनता जाएगा next reaction with तो अमुनिया एक साथ रेक्षिन कराओगे अमुनिया क्या है वही से निकलियो फाइल है इसके अटैक करेगा पहले तो यह साल्ट बना लेगा आर्च यो और यहां से एस्टू निकल जाएगा आर्च यो इनस्टू है इसको फॉर्दर स्टॉंगली हीट करोगे पीफोर वो टेन के साथ तो आर्च टुपल वन एंड बन जाए ठीक ना अजिसे बच्चू आएटी रवान से में आ चुकर है इसको अगर हम अमूनिया के साथ करते हैं तो यह अमूनिया सॉल्ट पले सी ओ एनस पूर प्रीश को हीट कर देंगे लिए ठीक है तो सी ओ एनस टू इसको इसको स्ट्रॉंगली हीट करेंगे तो यह ठीक है तो इसमें क्या होता है पहले अमूनियम साल्ट और स्ट्रॉंगली हीट करने पर फाइनली क्या बनता है अमाइड बनता है ठीक है ना नेक्स्ट है रिदक्षिण यह सा हम लोग अल्लेडी कर चुके हैं अच्छुए ना रिदक्षिण हुए लाए ले ले लोगी अल्यकोहल बना लेगा स्ट्रॉंग रिटीसिंग एजन्ट से लिए और डी कार्बॉक्सिलीशन हो जाता है कब बढ़ाता हम लोगोने पहले ही चेप्टर में सोडा लाइन के साथ ना एने ओएच और सी यो के साथ हीट कर देंगे ठीक है नेक्स्ट इसमें है हैल और हाड जिलिन्स की रिएक्शन तो इसमें क्यों होता है और सी एस टू इसका लोग एक्स टू प्लस रेड वाट ठीक है तो यहां पर एक्स आ जाएगा ठीक है तो जैसे यहां पर बी आर टू प्लस रेड फॉस्पोरस क्या एगा आर सी एच यहां पर भी आर सी ओ इस प्रकार से आ जाएगा ठीक है ना तो इसमें क्या होता है जैसे सी एच टू सी ओ ओ ओ ओ एच होता है ठीक है तो इसमें इस प्रकार से डबल बहुन सी ओ एच टॉटम राइज हो सकता है अब यह वापस आएगा ठीक है यह भगा देगा और सी यहां पर ब्यार आजाएगा वेस्प्लस और एच प्लस आजाएगा पी हैलोजिनेशन इस्ट्रेल से एच बीज़ डिएक्शन ठीक है नेक्स्ट है इसमें रिंग सब्सिचूशन तो अगर में जोई के सीड है यहां पर सीओ एच क्या लगाता है माइनस आर माइनस आई ठीक है तो यह मेटा डिरेक्टिंग है ठीक है किसमें EAS में अगर बिंजोई के सीड है इसको अगर हमने कि सील टू एल सील थी लिया या एच नो थ्री इस टो फॉर ले लिया ठीक न है तो इस केस में क्या है अगा मेटा को और यहां पर मेटा नाइट्रो बिंजोई एस टो वी आर्टो को एफी बी आर्ट्री ले लेंगे ठीक है यह है अब बच्छो कुछ हम लोग कोस्टन बना लेता है तो पहले इस यार्टी कुछ्शन हम लोग कर लेते हैं 12.6 विदिग दे प्रोड़क्स फॉर्म वन साइक्लो एक्सेन कार्बोल डिहाइड रिएट्स विट फॉलिंग लिए साइक्लो एक्सेन कार्बोल डिहाइड ठीक है इसको आपको देखना है कि प्रोड़क्स क्या क्या बनें पहला है साइक्लो एक्सेन कार्बोल डिहाइड को मनें किया पी एच एमजी ब्यार और उसके बाद पाने डाल दिया और क्या बने वाच माइनेस प्लस ना एलकोहल बन जाएगा यहां पर सी ओ माइनेस आएगा पाने डाल दो वह चाह जाएगा और यहां अश्याद अश्याइड ठीक है अगला दिया हुए टॉलेंस रिजिन क्या हो जाएगा इस इस बन जाएगा ठीक है ते लुटे gegen गलंत फ्लस शिल्वर मिरर्या यहा थैं बहुत संधी इंपर्टिंट अ फीर है सिय वह मist शियाज़वाइड क्या होता है स्योता है क्योत एस्ट्वर मिरर्या है यह थ्तू एन अने हैस्याषक्यो दिधर ट्रीक है सेमी करबा जोन आ जाएगो ठीक है इसके क्या नाम है सेमी करबा जोन एक्सेश ऑफ एतिनल अन एक्सेट एक्सेश ऑफ एतिनल अन एक्सेश अजिए अच्छेश विद्ध निकाल दोगे यहां पर ओटी आ जाएगा क्या बन जाएगा एसी टल यह सब रियक्शन वच्चों यही रियक्शन एक्जाम में आते है इसलिए आप इसको हलके मनले यही पढ़ने ही इसके लागा कोई भी आलतो फालतो रिक्शन नहीं पढ़ना है यह आता है तो फालतो पढ़ने का कोई नुक्सान नहीं हो लेकिन इसको छोड़ के फाल दो पढ़ लिया तो महानुक्सान है ठीक है फिर उसका बात कहा है कि जिंक अमलगम जिंक अमलगम कंसंट्रेटर्ट इसल क्या है वहलो क्लिमेंसे रेट्शन यह बन जाएं ठीक है तो इसमें बच्चो क्या हो गया है complete revision of reaction अगला है 12.7 which of the following compound that are of the following one undergoes addol condensation which of the following undergoes addol condensation केनी जारो रियक्ट्षिन ठीक है एant, नॉन आपको बताना है कि इसमें से कोँ यॉडल देगा गोण अब यॉडल के लिए के इसमें किया चॉडल के फ्लिफ और क्षा ख मॉत्वा फ्लीलीग किसमें होना छी है इसमें होना चाहिए फ्लीहाब़ी तो ना है और कैनी जारो के लिए अलफा एडोजन नहीं होना चाहिए यह केवल किसके लिए होता है लियाड और कीटोन के लिए तो पहला है मेथेनल है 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 यह कौन से रिक्षन देगा कैनी जारो ठीक है तो कहने जारो रिक्षन को सिया लिखने दूसरा है टू मिथाइल पेंटेनल है टू मिथाइल है टू मिथाइल पेंटेनल इधर इधर एक दो त्रीन चाहिए इसके बास अलफाड्यून है टीसरा है बेंजयल डी हाइड अब अब इंजल डी हाइड में अलफाड्यून है नहीं है इसलिए कैनी जारो एक्षन देगा कि उसके बाद है बेंजो फिनोन अधिक है ठीक है तो इसमें हाइड राइड ही नहीं है तो ये कैनी जारो रिक्षन भी नहीं देगा और अलडॉल भी नहीं देगा कैनी जारो में क्यों दो चुछ उसके पास हाइड्रोजन कम शकम एक तो होना चीन अब ही यहाँ पर जब वेच मायनस आता है ठीक है ऐसे तब जाकर कि अब यह जब रिटर्न होता है तब यहां से एच मायनस ट्रांसफर होता है तो अन्ना तो यह कैनी जारो रिक्षन देगा और नहीं अलडॉल कर्णेसेशन ठीक है तो यह इंपोर्टेंट फिर है साइक्लोहेक्सेनोन साइक्लोहेक्सेनोन ते किटोन है यस अलफाइडवजन है इसलिए क्या देगा अलडॉल कर्णेसेशन अगला है वन फिनाइल प्रोपेनोन मतलब यह है तो यह देगा यस यह कौन सा देगा एल्डॉल देगा उसके बाद है फिनाइल इसितल्डीहाइड तो यह है तो यह भी क्या देगा यह भी एल्डॉल देगा अगला है व्यूटेन वन ओल व्यूटेन वन ओल तो यह एल्डॉल नहीं देगा एल्डीहाइड नहीं है कहने जारों भी नहीं देगा है टू टू दाइमेथाइल व्यूटेनल हाँ यह है फिर वच्चो टू दाइमेथाइल विवूटेनल यह देगा यह देगा यह स मैंड़ अलफार्यू नहीं है फिर बच्चु 12.8 हाव विल यू कनवर्ट एथेनल इन्टो फॉल्विंग कमपाउन एथेनल से आपको बनाना है पहला है ब्यूतेन वन्थ्री डाइल ब्यूतेन वन्थ्री डाइल कैसे बनेगा देखो यह एलडॉल का फायदा है तो इसमें क्या लेलो पहले यह लेकर करके डाइलूट एनिवेश लेलो इसका दो मॉलिकल होगा यह ओएच हो जाएगा छी एच टू और और इसको क्या कर दो लाई एलेच पोर से रिडिउस करा दो कि अंच तो देखो यह अगा व्यूते न वन्ती कर दाइल कि अंच पर अगला है एथेनल से और क्या बनाना है ब्यूट्विनल ना ब्योट टू इन एल ना ब्यूट टू इन ल बनाने है बनाने है मतलब यह है लिए सीएस थीएच डबल बाड्ड क्या करोगे सिम्पल इसका इडाय से इलडॉल पहले बना लो गैए तो इसको खाली क्या करते हैं कि अल्फा कारबन और है इसके आमने सामने लाते हैं कामिन ग्रूप के इसको इसके साथ इसको इसके साथ जो अल्डॉल परण बन जाता है ठीव चो फिर अब यूट्ट्वीन वीकेसिद इससे बनाना है विव्यूट्वीन वीकेसिद सिंपल फिर से इसको क्या लेड़ो डाइलूट एनिवेच और इसको क्या कर दो हीट कर दो अब इसको क्या कर दो टॉलेंज रिजन लेड़ो यह जाएगा ठीका ठीका अब अगला है बच्चो प्रोपेनल और ब्यूटेनल के आल एल्डॉल पुड़क बनाऊगे ठीक है तो यह तो बच्चो हमने बता दिया है तो जो सबसे ज्यादा जरूरी है कनवर्जन्स वाले ठीक ना इसे ट्वल पॉइंट वन थ्री है ठीक है ट्वल पॉइंट वन थ्री में गिव सिम्पल केमिकल टेस्ट तो डिस्टिंग्विश द फॉलिंग पेर्स इसमें समच्चो क्वेश्चन आता ही आता है ठीक ना गिव मैं वही करा रहा हूं जो बहुत ज्यादा है रेलिमेंट है सिम्पल टेस्ट टू डिस्टिंग्विश पहला प्रोपेनल एंड प्रोपेनोन पहला है प्रोपेनल है और दूसरा है प्रोपेनोन देखो यह जो होगा आई टू प्लस के वेश के साथ क्या देगा यल्लो प्रेसिपिटेट और आइडो फों यह नहीं देगा लेकिन यह जो होगा टॉलेंट टेस्ट देदेगा यह क्या देगा सिल्वर मिर्टर तो यह दोनों रियक्शन एक्स्रीम इपॉर्टन खूब आये हुए है खूब आते हैं दूसरा है एक एक टो फिनोन और बेंजो फिनोन इसिटो फिनोन और बेंजो फिनोन सेम वह यह यह भी आइटू ब्लस के वेज के साथ क्या देगा सिएच आइथरी का यालो पीपीटी देगा और यह नहीं देगा ठीका ठीका तीचरा है फिनोल और बेंजो इक एसिद फिनोल और बेंजो इसिद मुच्चु फिनोल का एक स्पेशल टेस्ट होता है अभी मैं बता दरहूं न्यूट्रल एफ़ी के साथ वायलेट कलर आता है और यहां पर नहीं आएगा ठीका पर नो कलर दूसरा इसको अगर हम नहीं एक स्पेशल में डालेंगे यह स्पेशल गैस लिब्रेट करेगा और यह एक स्पेशल के साथ स्पेशल का लिब्रेशन नहीं करेगा फिर यह बेंजोएक एसिड और इथाइल बेंजोएट बेंजोएट और इथाइल बेंजोएट तो से मैं वहीं कि यह एन एच स्यो थ्री के साथ स्यो टू को देगा और यह नहीं कारे नहीं करmiaशा भ्रा और नहीं है नहीं है नहीं हुआड पेंटी आनटी आन पेंटैंटी आन own पेंटैन टू और पेंटैन दीन आनटी आन जोओं और पेंटैंटी आनन घन पेंट Developer Peter अगेन यह आई टू प्लस कोई के साथ यल्लो पीपीटी देगा यह जो होगा आई टू प्लस कोई के साथ यल्लो पीपीटी नहीं देगा ठीक है बेंजल्डियाइड और असेटोफिनोन बेंजल्डियाइड और सेम है यह हैलो फॉर्म टेस्ट देगा आई टू प्लस कोई तो यल्लो पीपीटी देगा ठीक है यह आई टू प्लस कोई के साथ पीपीटी नहीं देगा उसके बाद है इथेनल और प्रोपेनल सेम है ठीक है यह अगेन आड़ो फॉर्म देगा यह आड़ो फॉर्म टेस्ट नहीं देगा प्लस कोई घट्टी पाईो फॉर्म आट्सु मैला हम खुक सो रॉर्म देगा और तो लुजे हो जुजे। एदू है रहरे आट घट्य। औरु पॉर्म ॉर्म देगा रहरे कंव间 ग्लेख। conversion in more than two step तला है प्रोपे प्रोपे नोन 2 प्रोपे नोन 2 क्या बनान है प्रोपेन बनाना है तो क्या कर लोग इसको हम लोग लाई लेज फोर से कर दें के अलकॉल बन जाएगा और इसको कॉंसेंट्रेटेड डिहाइडरेशन कर देंगे दोस्ट फिर है बेंजोईग असीड टू बेंजल डिहाइड बेंजोई केसिड से बेंजल डिहाइड बनाना है तो इसको क्या कर लोग पीस्चेल फाइब कर लो और यहाँ पर रोजन मून रेडक्शन कर रहाँ या डाइबल एच भी ले सकते हैं क्या था है एस्टू पीडी बी एसो तीशरा है एथेनॉल टू थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटेनल थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटेनल क्या करोगा इसको पीसी सी के साथ कर लोगे तो एसिटल डिहाइड बन जाएगा और यह एल्डॉल कंदेंसेशन ले लोगा ठीक है बेंजीन टू मेटा नाइट्रो एसिटो फिनोन बेंजीन से मेटा नाइट्रो मेटा पोजेशन पेंड़ो तो इसका एस्साइलेशन कर लो थे पीसी अग्या यह एल्च एसे टो फिनोन आजायगा अब हुसके बाद इसका नाइट्रेशन कर लो अचनो 3 अस्ट वेस्ट वेस्टोस अगला है ब्रोमो फिफ नुमर बंजल दियाइड तो बंजो फिनो बंजल दियाइड तो बंजो फिनो बंजल दियाइड तो बंजो फिनो ठीक है तो इसको पी एच एमजी बी आर के साथ कर लो तो यह अलकोहल बंजाएगा ठीक है और इसको क्या कर लो सी यू 300 दिग्री सेल्सेस लेसा अगला है ब्रोमो बंजीन टुवन फिनाइल एथेन अगला है ब्रोमो बंजीन टुवन फिनाइल एथेनल बनाना है बा juvenile बनाना है ब्रोम फिनाइल एथेनल ब्रोम बैस इसको क्या कर लो पहलेव्ट양द्ट मेंकेशिय। पी एच एमजी बियार आगे है इसको एसिटल डिहाइड के साथ इसे पानी डाल देना उसके बाद है बेंजल डिहाइड टू थ्री फिनाइल प्रोपेन वन आल टू थ्री फिनाइल प्रोपेन वन आल बेंजल डिहाइड टू थ्री फिनाइल प्रोपेन वन और ठीक है तो इसमें देखो चूप की सीन के साथ एड करें लो ठीक है यहां पर सी एच वेच और सी एन आ जाएगे ना यहां थी वेच depरें परान से ठीक हारगब यहां थी फिनाइप्पन न ओर तो तो और सी वेच ऑसे बास्मान से और सुप चe वहां परागब यहां तो यहां वेच के लिएच तो परागब गैडाब वादी ओएच खाइब फिर एच वाल खब लिएच दो कि मैंने गलत दिखाए पुड़क्ट केसी जब ले लो गया नहीं सही तो है कि यह बेंजल डियाट टू थ्री फिनाइल कि सी फिनाइल वहाँ हाँ यहरूप पया नहीं है बेंजलडेहीड यह थी फिनाइल पूपान वान उल बेंजल बान वहाँ कि प्रचते करते वेelागी खूशच्च शॉश्पाइग्वेश और आपको यह जो काम करना है तो इसमें जहाए है तो इसमें अगर लोग एसिटल डिहाइड के साथ इसमें डाइलूट एन वेच और एसिटल डिहाइड लेने यह इसके साथ यह बना देगा वेच्छ टू यह जाया ठीक हो चो और इसको हीट करना हीट करना देट इस नौट इस्टेप तो यह जाया जाया डबल बांड शीएच और इसको एच्टू पीडी से कर दो सब आ जाया डबल बांड भी खतम जाया है ठीक है तो इसिटल डिहाइड के साथ उसका हमने कंडेंसेशन ले लिए नेक्स्ट है 8 नूमबर है बन्जल याद 2-Alpha-Hydroxy-Phenyl-Acetic-Acid बेंजल दियाइड तो अल्फा हीड्रोक्षी फिनाइल असेटिक यह क्या है अल्फा हीड्रोक्षी फिनाइल असेटिक असेट यह है बस वही कर लो किसीन ले लो कि यह ओह चाहिएगा इसको हाइड्रोल से इसको यह है यह यह अल्फा है तो अल्फा है अल्फा है अल्फा है अगला है बेंजोई के सिट्टू मेटा नाइट्रो बेंजाइल इलकोहल से बनाना है मेटा नाइट्रो बेंजाइल इलकोहल अल्फा इसका नाइट्रिशन कर लो ठीक है नहीं हाँ ठीक है यहाँ बेंजोटू आएगा अल्फा है लाहले लेलो बेंजाइब दूझाइल एड़ के बनाइब दूझाइब गार्श्टू श्यूटू श्यूटू बहुड को दो जास और जास नहीं टो नहीं टो कि नहीं टार जो नहीं टो नहीं टॉ नहीं टॉ करो प्रपतरों करो last year करो प्रप्रेवाज़ कार्णनी नाथ्यस नाखने कार्णनील यह स्कीक्पाइवाज नाथ्यस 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 निय्यस्ट्रेवाजर्णैपों रीजेंट नॉट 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 थीक है पहला है मिथाइल बेंजोएट तो हमें इसको बेंजीन से बनाना है एक से यादा निलिया सकते है तो इसको हम लोग चुले लें एक सी यो ची या गटर मेंट कोच यह लडिया ले लेता है ठीक है तो क्या सी यो प्लस एच सी यल प्लस एजल सी या एच सी यल प्लस एच सी यल प्लस कोई साभी दे सकते है ठीक है तो यह बेंजल डियाइड बन जाएगा एक से यह थीक और इसको अक्षिराइज कर लो कि यह आजाएगा सी यो एच ठीक है और इसको हम ले एच प्लस और इसमें स्टेप नहीं लिखा है ना तो मैं अपने यह समसे कर दे रहा हूं क्यारा क्यारा क्यों प्रिपेर करो कि एक कावन ज्यादा कावन नहीं लेना है ठीक है तो नहीं लेना है अगला है बेंजीन से बनाना है मेटा नैट्रो बेंजोई केसिट यह सब तो बार बार कर चुके हैं तो पहले इसका कि एक से यादा ले निसका है फिर से भई लेड़ो अना और यह फिर ले लिए लहाना सी यो फ्लस एच चल ब्लस अ बेंजल डियाइड बन जाएगा कि नाइट्रेस्ट्रशन कर लो एनो टू आ जाएगा क्या में आफो डाल दू ठीक है अगला है बेंजीन से पैरा नाइट्रो बेंजोई के सिट तो इसको ले लो CS3-CL-ALC अब इसका नाइट्रेशन ले लो यह और थो और पैरा प्या है इसको केवनो फोर से गेट करा लो ठीक है फिर अगला है बेंजोई के सिट से फिनाइल एसिटी गेसिट मनाना है तो इसको CS3-CL-ALC-L-3 ले लो यह आएगा CS3 अब हम लोग बाद में next मनाएंगे a minus के तो अच्वा हमने to the point मनाया है ठीक है कोई भी आलतों फालतों की रिशन है जहां पर जितना content देंगे जोरे थे उतना हमने दिया है ठीक है बस इसकी practice आप इतना कर सके वही आपके लिए क्या होगा fruitful होगा ठीक है